Welcome SBI clerk mains exam के लिए Amar Sir के क्लास में आप सबों का स्वागत है। हम लोग शुरुआत करते हैं data sufficiency से और आज का क्लास data sufficiency पर है। 5 क्वेश्चंस इससे आएंगे। Data sufficiency इंग्लिश हिंदी दोनों में क्लास होगी। आप देखेंगे कि चैप्टर का डेप्थ में नॉलेज चाहिए, लेकिन जब नॉलेज है तो बड़ी जल्दी बनता है। ये चैप्टर ऐसा है जिसमें दिमाग ही नहीं दिल भी कुछ बोलता है। समझ गए तो बस आंसर है, मजा आएगा। मेंस के क्वेश्चन अगर जल्दी बन जाते हो तो सोचिए कि एग्जाम में कितना मजा आएगा। आइए, Amar Sir ऐप मैथ्स दिखता है, इस पर फ्लैट 50% ऑफ सारे ही पेड कोर्सेज पर चल रहे हैं। Telegram channel Amar sir competitive exam और Telegram group Amar sir bank exam preparation पर सारे ही वीडियोस के पीडीएफ दिए जा रहे हैं, वहां से डाउनलोड करें और प्रैक्टिस करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन की। सबसे पहले जो इंस्ट्रक्शंस होते हैं उनका मतलब समझना जरूरी होता है। मैंने एक पेज में बढ़िया से इन इंस्ट्रक्शंस को लिया है। देखिए, each question below is followed by two statements 1 and 2. You have to determine whether the data given in the statement is sufficient to answer the question. You should use the data and your knowledge of mathematics to choose between the possible answers. Question का आंसर क्या है ये सेकेंडरी है। दिए हुए ऑप्शन में से कौन उसका आंसर देता है ठीक ठीक, ये प्राइमरी है। देखिए, फर्स्ट है answer will be 1. If the question can be answered by using statement 1 alone but cannot be answered by statement 2 alone. Statement दो दिए हुए हैं, 2 दिए हुए हैं, अगर एक से आंसर मिल जाए दूसरे से ना मिले तो आंसर इज ए। क्वेश्चन जो पूछा जाएगा, क्वेश्चन का जो स्टेटमेंट होगा उसमें भी कुछ डेटा दिया हुआ हो सकता है और नहीं भी हो सकता है, और स्टेटमेंट 1 और 2 रहेंगे, इस-, इसमें भी डेटा है। स्टेटमेंट 1 और क्वेश्चन के डेटा को लेकर के आंसर मिल जाए लेकिन 2 को लेकर ना मिले तो ए ए ए, ऑप्शन ए। और उल्टा, if the question can be answered by using statement 2, question और स्टेटमेंट 2 मिलके आंसर देता हो बट स्टेटमेंट 1 अलोन नॉट, तो आंसर हुआ बी। ऑप्शंस का मतलब समझना जरूरी होता है। ऑप्शन का ऑर्डर भी बदलता है।
C, if both statements 1 and 2 together are required to answer the question, मतलब स्टेटमेंट 1 अकेले आंसर नहीं दे सकता, वापस कर दीजिए। स्टेटमेंट 2 अकेले आंसर नहीं दे सकता, वापस कर दीजिए। अच्छा दोनों ले लीजिए, हाँ अब मिल गया। मतलब सी के लिए दोनों जरूरी है के लिए अकेला कोई भी सफिशिएंट नहीं है, तभी सी होता है। तो सी का मतलब समझना जरूरी है। D, if the answer can be found by using any of the two statements alone. Statement 1 लिया, क्वेश्चन के साथ अटैच किया, आंसर। अब 1 वापस। 2 लिया, क्वेश्चन के साथ अटैच किया, आंसर। यस, बोथ सेपरेटली, अलग अलग, दोनों सफिशिएंट हैं क्वेश्चन का आंसर देने के लिए। तो आंसर डी। ई का मतलब समझिए, if both the statements together are not sufficient to answer the question. दूसरे चैप्टर के क्वेश्चन में भी आप देखते हैं डेटा इनएडिक्वेट, ऐसा देखते हैं ना, यहीं से आया है। स्टेटमेंट 1 लिया, नहीं मिला। स्टेटमेंट 2 लिया, नहीं मिला। अब इसके बाद आंसर के लिए दो ही चांस बचा है, या तो सी नहीं तो ई। सी, यहां पर सी देखिए, यहां पर जो आंसर है इसके मुताबिक सी या ई, ना 1 से अकेले मिला ना 2 से अकेले मिला। चलिए दोनों दे देते हैं, दोनों मिलके आंसर दिया तो सी, दोनों मिलके भी आंसर नहीं दिया, some more data are needed then answer is E. मेरे ख्याल से ऑप्शन समझ गए होंगे सभी लोग। तो चलें क्वेश्चन की ओर। आइए, पहला सवाल आपके सामने है, ऑप्शंस वही हैं, दोबारा भी दिखा दूंगा। What will be the cost of painting a rectangular wall? Rectangular wall समझ में आ रहा है ना, रेक्टेंगुलर वॉल, ऐसे ऐसे मैप बता देता हूं, ठीक है। मैप देखिए, रेक्टेंगुलर वॉल का मतलब यही है, इसी को पेंट करना है। तो पेंट करने का संबंध किससे है? एरिया से, एरिया से। What will be the cost, कितना पैसा लगेगा, रेट चाहिए। First statement, cost of painting is rupees 10 per square metre. Very good, rate दिया हुआ है, रेट चाहिए, लेकिन इससे अकेले आंसर नहीं मिलता। दूसरा, perimeter of wall is 60 metre. Perimeter का मतलब घेरा थोड़े लगाना है, पेंट करना है, पेंट का संबंध एरिया से है। असल में यहां पर दिया हुआ है, देखिए यहां पर जो 2 दिया हुआ है वो है पेरीमीटर, यानी 2 into L plus B is equal to 60 metre. लेकिन हमें क्या चाहिए, और स्टेटमेंट 1 क्या दिया हुआ है, cost यानी rate is equal to rupees ten per metre square. इससे क्या होगा? वी वांट एरिया, हमें एरिया चाहिए, वो तो नहीं निकलता। वन ही इक्वेशन है ना, two into L plus B, one more is needed. दो इक्वेशन चाहिए तब ना एल और बी का वैल्यू निकलेगा, या फिर एल इंटू बी दे दे, इतना स्क्वायर मीटर एरिया बता देता और ये रेट है तो बता देते ना। डेटा इनएडिक्वेट, इसी को कहते हैं डेटा इनएडिक्वेट। इसका मतलब दोनों मिलकर के भी आंसर नहीं देते। इसका मतलब क्या है? Even both together not sufficient to give the answer. Even both 1 and 2 together not sufficient to give the answer. मुझे न्यू स्टूडेंट को भी समझाना है, मेरे ख्याल से सबों को ये समझ में आ गया होगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2। न्यू स्टूडेंट बोलिए, मज़ा आ रहा है कि नहीं ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने में? Even both together not sufficient to give the answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 2 तो मैंने समझाया बताया। अब मैं ऐसा करता हूँ, पहले जो आंसर होता है उस पर बात कर लेता हूँ, एक्सप्लेनेशन फिर होगा। ये बात पिछले क्वेश्चन में भी हो सकती थी। एग्जाम में आप जैसे बनाएंगे, age of age 1/3 of age of B, इतना आप पढ़ते हैं, ए एंड बी के एज का रेशियो दिया हुआ है। What are their ages? A और बी का एज बताना है। स्टेटमेंट 1 लेते हैं, after 10 years the ratio between the ages of A and B will be three to seven. Yes, निकलेगा। क्वेश्चन में ही कुछ डेटा दिया हुआ है ना, ए और बी का रेशियो आज का, 10 साल बाद का यहां मालूम है, 1 एंड 2 टुगेदर, यस सफिशिएंट। सुनिए सुनिए, 1 एंड 2 नहीं, 2 कहने का मतलब मैंने स्टेटमेंट लिया, स्टेटमेंट के साथ 1, 1 is alone sufficient, 1 is alone sufficient. जल्दी बोलिए, कुछ करने की जरूरत नहीं। 10 years, second, 10 years ago the ratio of their ages was one is to five. Yes, ये भी अकेले आंसर देगा क्वेश्चन के साथ मिलकर के। 2 is alone sufficient to give the answer.
इसका मतलब क्या हुआ? They are separately sufficient. 1 भी अकेले आंसर देता है, 2 भी देता है। आइदर और इसको नहीं बोलते। आइदर और का मतलब होता है 1 ने दिया तो 2 ने नहीं, 2 दे दिया तो 1 ने नहीं। ये हुआ 1 एंड 2 एलोन सफिशिएंट। अब ये तो क्वेश्चन है ना, समझाना समझना भी मकसद है, ये मैं समझाता हूँ, ठीक है। इसको थोड़ा बताता हूँ, सॉल्व करता हूँ, जिसकी जरूरत इस चैप्टर में नहीं है, लेकिन बात इस चैप्टर की नहीं है, बात तो सीखने की है। देखिए, एट प्रेजेंट 10 इयर्स हेंस एंड 10 इयर्स एगो। देखिए कैसे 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 आफ्टर 10 इयर्स ए एंड बी की बात हो रही है, three is to seven. 10 years ago one is to five. इस क्वेश्चन में अक्सर गलती होती है, ध्यान नहीं जाता है, 1 दिखाई नहीं देता, 2 दिखाई नहीं देता, 1 2 मिलके आंसर देता है, बोल देते हैं both, both together sufficient to give the answer. Answer क्या हुआ? डी ना, 1 अलोन एंड 2 अलोन बोल देते हैं, जबकि 1 स्टेटमेंट आपको क्वेश्चन में ही दिया हुआ है। देखिए 1 थर्ड वन इज टू थ्री, इसको लिख देते हैं टू इज टू सिक्स। क्यों लिख देते हैं? क्योंकि यहाँ पर डिफरेंस है 4, यहाँ भी डिफरेंस को 4 बनाना चाहते हैं, बस आंसर। या इन दोनों को ले लीजिए तो यहाँ पर भी डिफरेंस है 4। देखिए 1 1 1 1 1 मीन्स 10 इयर्स, 1 मीन्स 10 इयर्स। बताइए बताइए बताइए। तो 2 मीन्स 20 इयर्स, देखिए 6 मीन्स 60 इयर्स। ये, ये एजेस हुए कि नहीं? ये ना पूछा गया था कि इनके एजेस बताइए, ए के और बी के। निकालना नहीं है, वो तो मैं समझा रहा हूँ, मैथमेटिक्स में समझना भी तो है ना, आंसर तो पहले हो जाता है। क्लियर है ना? सुंदर क्वेश्चन।
ठीक है, answer can be found by using any of the two statements, not C, this is D, ये डी है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, what is the length of a train? Train की लंबाई पूछा है। It takes 8 second to cross a man, अकेले आंसर नहीं मिलेगा। It takes 20 second to cross a 50 meter long bridge with the same speed, अकेले आंसर नहीं मिलेगा। अब तो या तो आंसर होगा सी, नहीं तो ई, दोनों ले लेते हैं, मिलके आंसर दिया तो सी, नहीं दिया तो ई, दोनों मिलके मिलेगा, मिलेगा। बनाएँगे स्मार्ट अप्रोच से, ऐसे तो बन गया ना, आंसर तो हुआ 1 and 2 together sufficient to give the answer. ऐसा होता क्यों है? तो स्टेप्स दरअसल ये होता है, देखिए 1 नॉट 2 नॉट, तब ना हमने कहा कि बोथ टुगेदर, यस। देखिए मैं बताता हूँ जरा, हाँ इसको सॉल्व करता हूँ, इसका आंसर हो चुका है लेकिन मैं सॉल्व करता हूँ। देखिए ट्रेन प्लस प्लेटफॉर्म, हम ऐसे बोलते हैं, इधर देखिए ये ट्रेन है और ये प्लेटफॉर्म है। क्रॉस करने में देखिए ऐसा दिया हुआ है, ऐसा दिया हुआ है कि ट्रेन प्लस प्लेटफॉर्म, देखिए ट्रेन फर्स्ट स्टेटमेंट, एक मैन को पार करना मतलब अपनी लंबाई के बराबर डिस्टेंस तय करना, और ये कितना है 20 सेकेंड्स। तो इसका मतलब, इसका मतलब ये वाला क्या हुआ, ये वाला क्या हुआ 12 सेकेंड, और इसकी लंबाई दी हुई है 50 मीटर। ठीक है, अब 50 मीटर दिया हुआ है 12 सेकंड में, तो स्पीड क्या हुआ 50 बाई 12 मीटर पर सेकंड। तो ट्रेन का लेंथ क्या हुआ, लेंथ क्या हुआ 8 सेकंड में? 8 इंटू फिफ्टी बाई ट्वेल्व, इसका मतलब हंड्रेड बाई थ्री मीटर। जल्दी बताइए, ये हुआ सॉल्व करना, ये हमारा मकसद नहीं है, लेकिन क्वेश्चन है ना, समझना भी चाहिए, अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। आंसर पहले मिल जाता है इस चैप्टर में, यही तो खूबसूरती है। Both the statement 1 and 2 together is to give the answer. What is the sum of two numbers A and B? अब A and B two unknowns है ना, टू इक्वेशन चाहिए। First, A minus Z is equal to 20, no. Second, Z minus B is equal to 20, no. देखिए अगर हम 1 की बात करें, नो, 2 की बात करें तो नो, 1 प्लस 2 की बात करते हैं तो अगेन नो, क्योंकि दोनों को सॉल्व करेंगे तो a minus b is equal to 0 आएगा, यानी a is equal to b। A is equal to b होने से थोड़े होता है, हमें तो उनके वैल्यूज चाहिए ना, a प्लस बी चाहिए ना, वैल्यूज ना भी मालूम हो, हमें चाहिए a plus b is equal to what, ये चाहिए। Can't be determined, data not sufficient, इसी को बोलते हैं, ठीक है। सम मोर डेटा नीडेड, ये आंसर हुआ। बोलिए, ये तो देख करके आंसर आता है ना, ठीक है, दोनों मिलके भी आंसर नहीं दे सकते। और क्वेश्चन नंबर 5, what are the ages of A and B? A और बी के एजेस बताइए। टू अननोन्स हुए ना, ए और B. Age of age 80% of the age of C, कोई थर्ड अकेले तो आंसर नहीं मिलेगा। 1 is alone not sufficient. Age of B is 60% of the age of C, 2 is alone also not, not sufficient, 1 and 2 together again not sufficient, क्योंकि एज के लिए एज चाहिए, रुपया के लिए रुपया चाहिए, कितना रुपया के लिए कोई रुपया चाहिए, कितना एज के लिए कोई एज चाहिए, सम डिफरेंस एज वो नहीं है, even both together not sufficient, data inadequate. अब थोड़ा सॉल्व भी करते हैं। देखिए सबसे पहली बात है कि first no, second no, 1 and 2 अगर हम दोनों लेते हैं तो वो सिर्फ ये कहता है कि उनका रेशियो क्या है। Age 80% of C and B is 60% of C, only ratio है। जल्दी बोलिए, रेशियो से तो वैल्यू नहीं निकलता ना, वैल्यू चाहिए ना रेशियो के साथ साथ, वो तो दिया नहीं है। डेटा इनएडिक्वेट, डेटा इनएडिक्वेट, ठीक है, दोनों मिलके भी आंसर नहीं देते। मुझे बताइए, ये, ये हमने लिख दिया ना, इसको भी, ये भी नहीं, ठीक है। Data sufficiency में भी तरह तरह के क्वेश्चंस आएंगे। मैंने शुरुआत की है, सारे मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन कर दे, करा देने का इरादा है, इसके बाद कुछ बचेगा नहीं जी। मेरा मेंस का अलग से प्लेलिस्ट बना हुआ है और अभी से जो वीडियोस की श्रृंखला जाएगी, किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं है। पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल में मिलेगी। ये पूरी उम्मीद है कि आपने इस सेशन को एंजॉय किया हो। Be continue, all the best.